Welcome to SSC made easy. सभी एसएससी एस्पायरेंट्स के लिए एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है। आप सभी को पता है कि एसएससी की जो प्रोसेस है काफ़ी लंबे समय से डिले चली आ रही है, लेकिन जब कोविड नाइन्टीन आया तो उसके कारण और ज़्यादा डिले हो गई। पहले जो कोर्ट केसेस होते थे उसकी वजह से कई बार क्या हुआ कि जिस समय पर एग्जामिनेशन कंडक्ट कराई जानी चाहिए थी उस समय पे एग्जामिनेशन को कंडक्ट नहीं कराया गया, जिसके कारण लोगों के अटेम्प्ट चले गए। और कोविड के कारण जब सही समय पे परीक्षाएँ नहीं कंडक्ट कराए गए उसके कारण और ज़्यादा अटेम्प्ट चले गए। तो यहाँ पर आप सभी के लिए बहुत ही अच्छी न्यूज़ है कि आप सभी को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा ऑफिशियली एज रिलैक्सेशन दिया जा रहा है। मतलब आपको फ़ायदा होगा, आपकी एज अगर ज़्यादा बढ़ भी चुकी है फिर भी आप एग्जामिनेशन दे पाएंगे। पूरा मैटर क्या है आप देख सकते हैं कि ऑफिशियल ऑर्डर है ये। लोकसभा में जो जब क्वेश्चन पूछा जाता था तो उस समय क्वेश्चन पूछा गया था डीओपीटी मिनिस्टर डॉक्टर जितेंद्र सिंह से। तीन क्वेश्चन पूछे गए थे। पहला क्वेश्चन था कि whether the government is considering, देखिए सब्जेक्ट देखिए, एक्स्ट्रा अटेम्प्ट और एज रिलैक्सेशन, ये है सब्जेक्ट। क्वेश्चन था whether the government is considering to give extra attempt और age relaxation for SSC and UPSC examination to frontline workers like doctors and police constable during the pandemic. यहाँ पर पूछा गया कि क्या गवर्नमेंट ये कंसीडर कर रही है कि एक्स्ट्रा अटेम्प्ट या एज रिलैक्सेशन दिया जाए एसएससी और यूपीएससी एग्जामिनेशन के जो एस्पायरेंट्स हैं उनके लिए। आ, और आगे पूछा गया है if so the details thereof including the step taken in this regard. अगर ऐसा है, अगर आप एज रिलैक्सेशन देना चाहते हैं तो इस दिशा में कौन-कौन से कदम उठाए गए हैं उसके बारे में बताया कीजिए। If not the reason therefore, अगर आप एज रिलैक्सेशन नहीं देना चाहते हैं तो उसके पीछे क्या कारण है, आपके क्या तथ्य हैं, उसको भी ज़रूर बताइए। तो यहाँ पर डॉक्टर जितेंद्र सिंह जो डीओपीटी मिनिस्टर हैं उनका रिप्लाई आया है, उन्होंने रिटर्न में दिया है। पहले जो यहाँ पर लिखा गया था the issue of granting age relaxation and extra attempt to candidates for civil services examination CSE due to COVID nineteen pandemic was brought before the Honorable Supreme Court of India vide writ petition by CSE aspirants. Based on the judgments passed by the Honorable Supreme Court of India, the matter was considered and it has not been found feasible to change the existing provisions regarding number of attempts and age, age limit in respect of the civil services examination. यहाँ पर यह कहा गया है कि जहाँ तक एक्स्ट्रा अटेम्प्ट की बात है तो सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन के लिए जो सिविल सर्विसेज एस्पायरेंट्स थे उन्होंने एक रिट पिटीशन फाइल की थी सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट ने जो तथ्य पेश किए गए थे उसके अनुसार सुप्रीम कोर्ट ने ये नहीं पाया कि यूपीएससी एस्पायरेंट्स की जो डिमांड है कि एज रिलैक्सेशन दिया जाए, एक्स्ट्रा अटेम्प्ट दिया जाए, वो जायज़ है। तो मतलब कोर्ट ने इसको सिरे से नकार दिया कि यूपीएससी एस्पायरेंट्स को कोई भी एज रिलैक्सेशन या एक्स्ट्रा अटेम्प्ट नहीं दिया जाएगा। वहीं दूसरी ओर अगर हम एसएससी की बात करें तो एसएससी में ये कहा गया है, however since the recruitment cycle of the staff selection commission was delayed due to COVID nineteen pandemic, क्योंकि S S staff selection commission की जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस है कोविड नाइन्टीन के कारण काफ़ी ज़्यादा डिले हो गई थी, देयरफॉर इसलिए for the examination being advertise in the year 2022 SSC had decided to fix crucial date for determining age age on 1 January 2022. In the normal courses, the crucial date for determining age for this examination would have been 1 अगस्त 2022 और 1 जनवरी 2023 depending on the schedule of the conduct of the tier 2 examination. तो यहाँ पर यही बात की गई है क्योंकि कोविड नाइन्टीन के कारण जो स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की परीक्षाएं डिले हो गई थी, इसलिए कमीशन ने ये डिसाइड किया है कि जो एज रिलैक्सेशन के लिए जो क्रूशियल डेट होगी वो रखी जाएगी 1 जनवरी 2022 ही रखी जाएगी। लेकिन इसके पहले के नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग जो जो डेट होती थी 1 जनवरी 2023 या 1 अगस्त 2022 रखी जाती थी, क्योंकि टायर टू एग्जामिनेशन कब होता उस पर भी चीज़ें डिपेंड करती थी। लेकिन यहाँ पर साफ कर दिया है डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी ने कि 1 जनवरी 2022 ये क्रूशियल डेट रखी जाएगी। इसका मतलब ये है कि आपको यहाँ पर एक साल का रिलैक्सेशन मिल जाएगा। अगर आप लास्ट एज पर हैं, आपके पास अटेम्प्ट नहीं बचे हैं, तो यहाँ पर आपको फ़ायदा मिलेगा। लेकिन मेरी डिमांड ये है कि आपने जो एज रिलैक्सेशन यहाँ पर दिया है वो उन लोगों को दिया है कि जो लास्ट स्टेज पर हैं, जिनकी एज ख़त्म हो गई है। लेकिन यहाँ पर एज रिलैक्सेशन सभी को मिलना चाहिए, क्योंकि सभी के एक एक दो दो अटेम्प्ट तो एक कोच कोविड के कारण या कुछ कोर्ट केस में डिले होने के कारण ख़राब जा चुके हैं। तो उम्मीद है कि आने वाले वक्त में और भी ज़्यादा चीज़ें सुधरेंगी। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।